Yes, hello everyone, welcome to my channel. मेरे चैनल का नाम है एनी टाइम education और इस चैनल पे हम बात करेंगे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं class 10th साइंस के और क्लास 9th साइंस के, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। बट अब, अब हम एक नई चीज़ शुरू करने जा रहे हैं, वो है वर्कशीट्स class 10th की और क्लास 9th की। तो आज की जो वर्कशीट है उसका है वर्कशीट नंबर, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे वर्कशीट नंबर कौन सी है, 77 है ये, ठीक है। एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स की, इसमें क्या दिया हुआ है, एसिड बेस इंडिकेटर्स के ऊपर है ये। एसिड बेस इंडिकेटर्स क्या होते हैं उसमें दिया हुआ है, acid base indicators are dyes और mixtures which are used to indicate the presence of acid और बेसिस, जिससे पता लगता है कि एसिड प्रेजेंट है या बेसिस प्रेजेंट है। तो उसको चेक करने के लिए कुछ इंडिकेटर्स होते हैं, उसके बारे में दिया हुआ है। इंडिकेटर्स दो तरह के होते हैं, एक होते हैं नेचुरल इंडिकेटर और एक होते हैं सिंथेटिक। नेचुरल मतलब जो नेचुरल यानी प्लांट्स और एनिमल्स के सोर्सेज से बनते हैं, और दूसरा होता है आपके पास सिंथेटिक। सिंथेटिक आपके केमिकल्स के थ्रू बनते हैं। सो, कुछ क्वेश्चंस हैं इसके ऊपर, उसको देख लेते हैं। Now first question is, first question आपका क्या कहता है, name the natural source of each of the following acid. इनका नेचुरल सोर्स क्या है, लाइक सिट्रिक एसिड कहाँ से आता है, तो आंसर हो जाएगा लेमन, लेमन में से आएगा सिट्रिक एसिड या ऑरेंज में से। फिर है oxalic, oxalic acid. So oxalic acid कहाँ से निकलता है, टोमेटो में से। Next is lactic acid, lactic acid कहाँ से मिलेगा, कर्ड में से। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर था। सेकेंड है name some natural indicators and synthetic indicator. So natural indicators क्या होंगे, जैसे कि हमारा लिटमस हो गया। सो लिटमस एक हमारा जो है वो नेचुरल इंडिकेटर है। और बात करें अगर, अ, बात करें अगर हम सिंथेटिक इंडिकेटर की, तो सिंथेटिक इंडिकेटर में आ जाएगा हमारा एक मिथाइल ऑरेंज और एक हमारा आ जाएगा फिनोप्थिलिन। सो मिथाइल ऑरेंज और फिनोप्थिलिन एसिड और बेसिस जब इनकी प्रेजेंस में आते हैं तो अपना कलर चेंज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन है आपका, देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, what are olfactory indicator. Olfactory indicators वो होते हैं जो अपनी स्मेल को चेंज करते हैं in the presence of, uh, acid और बेस, ठीक है। जैसे कि हमारे पास कुछ एग्जाम्पल है और एग्जाम्पल में क्या दिया हुआ है, एक एग्जाम्पल हमारे पास जैसे कि दिया हुआ है यहाँ पर अनियन, दूसरा एग्जाम्पल दिया हुआ है क्लोव ऑयल, इसी तरह एक होता है वेनिला एक्सट्रैक्ट। तो बेसिकली इनमें से कुछ होते हैं जो अपनी स्मेल को चेंज करते हैं in the presence of acid और बेस। इस तरह के इंडिकेटर्स को कहते हैं ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर्स। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी क्या पूछता है, नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ कहता है why does dry HCl gas does not change the colour of dry litmus paper. अब देखो ड्राई एचसीएल गैस, यहाँ पर जो ये वर्ड लिखा हुआ है ना, इस पे फोकस करो, ड्राई एचसीएल, इसका मतलब यहाँ पर जो है वाटर की एब्सेंस है और कोई भी एसिड या कोई भी एसिडिक गैस वाटर की एब्सेंस में अपना कलर चेंज नहीं करे, वाटर की एब्सेंस में अपना एसिडिक कैरेक्टर शो नहीं करेगा, H प्लस आयंस को रिलीज नहीं करेगा। तो इसीलिए जब ये ड्राई एचसीएल गैस वाटर की एब्सेंस में होगा तो क्या होगा यहाँ पे, it Does not show acidic character in the absence of water. ये अपना एसिडिक कैरेक्टर शो नहीं करेगा in the absence of water, that is why it does not change the colour of dry litmus paper. यही आंसर है इसका, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, इस पे आते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है name the acid present in the following. Tomato में कौन सा एसिड होता है? अभी हमने किया था, टोमेटो में होता है हमारे पास कौन सा? ऑक्सैलिक एसिड, विनेगर में एसिडिक एसिड और टैमरिंड में होता है टार्टरिक एसिड, ठीक है। ये था आपका फिफ्थ क्वेश्चन। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या कहता है? सिक्स्थ क्वेश्चन कहता है how can we test acid and base with the chemicals. हम इन केमिकल्स से, केमिकल्स क्या होते हैं? केमिकल्स आपके मतलब इस शीट में डिस्कस किया हुआ है कि जो आपके सिंथेटिक इंडिकेटर्स हैं वो आपके केमिकल्स हैं। तो एसिड और बेस का हम कैसे टेस्ट कर सकते हैं? तो टेस्ट करने का तरीका एक ही है, अगर हम एसिड की ड्रॉप डालेंगे मिथाइल ऑरेंज के अंदर तो कलर में चेंजेस क्या आएगा? रेड, और जो आपका बेस है उसका कलर हो जाएगा येलो। जबकि फिनोप्थिलीन के अंदर आप अगर एसिड डालोगे तो एसिड की अगर हम एसिड के अंदर ड्रॉप डालते हैं फिनोप्थिलीन की तो वहाँ पर क्या हो जाएगा? कलर जो रहेगा वो कलरलेस रहेगा, कोई भी कलर चेंज नहीं होगा, और बेस जो है वो क्या हो जाएँगे? They will show pink colour. So ये इस क्वेश्चन का आंसर है सिक्स्थ का, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आपके पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्थ। एट्थ क्वेश्चन काफी अच्छा है, इसमें कह रहा है given below are the result of solution tested with universal paper indicator. Universal indicator में कुछ कलर्स शो होते हैं डिफरेंट डिफरेंट सब्सटेंसेस के। तो ये कह रहे हैं increase the solution with increasing pH value. अब वैल्यूज कैसे होती हैं कि पीएच में क्या होता है हमारे पास, सबसे पहले हमारे पास एसिड होता है और बाद में हमारे पास बेस होता है और सेंटर में हमारे पास क्या होता है, सेंटर में हमारे पास होता है न्यूट्रल, ठीक है, बीच में न्यूट्रल होता है। सो यहाँ पर क्या होगा, रेडिश से स्टार्ट होता है ये। तो सबसे पहले रेड किसका दिया हुआ है, सल्फ्यूरिक एसिड, उसके बाद जो है येलोइश होते हुए पर्पल की तरफ जाएगा तो वॉशिंग लिक्विड का हो जाएगा येलो। उसके बाद क्या दिया हुआ है, उसके बाद एंड में जाएगा लाइट ब्लू से डार्क ब्लू की तरफ, तो लाइट ब्लू किसका है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, और फिर है यहाँ पे मेटल पॉलिश का हो जाएगा सबसे लास्ट में, और वो कौन सा हो जाएगा, डार्क ब्लू। तो इस तरह यहाँ पर चेंजेस होंगे, ठीक है। इस तरह ये इंक्रीजिंग पीएच वैल्यू में आंसर लिखा हुआ है। तो ये था एट्थ क्वेश्चन का आंसर। यहाँ पर एक चीज और लिखी हुई है, क्या कहता है ये, litmus solution is a purple dye. Litmus solution एक पर्पल डाई है extracted from a plant lichen. Lichen से ऑब्टेन होता है litmus solution. When the litmus solution is neither acidic nor basic, its colour is purple. So colour क्या होता है उसका, पर्पल ही रहता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा हुआ है। नेक्स्ट आपके पास सेवंथ क्वेश्चन है, ये कह रहा है write any three physical properties of acid and bases. तीन प्रॉपर्टीज लिखो एसिड और बेसिस की। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है। अब फिजिकल प्रॉपर्टीज में क्या क्या पॉइंट आएगा, फर्स्ट है it turns blue litmus to red, वहाँ पर उल्टा हो जाएगा red litmus blue. They are sour in taste, ये खट्टे होते हैं, and they are bitter in taste. Bases जो होते हैं वो कड़वे होते हैं, और ये दोनों ही इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं जब वाटर में डिसॉल्व करते हैं। They conduct electricity when dissolve in water. एक पॉइंट और आ सकता है, एसिड्स आपके नॉन स्लिपरी और नॉन सोपी होते हैं, वेयर एज जो बेसिस होते हैं they are soapy to touch, ठीक है। ला-, ये इसका आंसर था। लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, the colour obtain on pH paper For highly acidic, highly basic and neutral solution. तो बेसिक हाईली एसिडिक के लिए क्या होगा, अभी हमने किया था, हाईली एसिडिक सबसे पहले आता है तो उसके लिए आता है रेड कलर, यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, रेड। फिर हाईली बेसिक के लिए क्या आएगा, ब्लू आ जाएगा, और न्यूट्रल के लिए हमारे पास क्या रहेगा, पर्पल। तो इस तरह ये वर्कशीट यहाँ पे कंप्लीट होती है। आप मेरे चैनल पे और भी वीडियोस देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक करना और चैनल को अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करना। Thank you.